नमस्कार मित्रों, आज मैं आपको एक खास शाबर विद्या उच्चाटन मंत्र प्रयोग के बारे में बताने जा रही हूँ जिसके इस्तमाल से आप आपके दुश्मन ने आपके उपर किया हुआ जादू टोना, तांत्रिक या मांत्रिक प्रयोग और किसी भी प्रकार के उच्चाटन विदेशन, मारन, मंत्र, तंत्र, यंत्र, प्रयोग उल्टा करके वापस उसी के पास भेज सकते हो और दुश्मन की तांत्रिक गती विधिया रोग सकते हो इस मंत्र पर सिद्धी प्राप्त करने की साधना इस प्रकार से है सिद्धी प्राप्त करने के लिए साधक को यह उच्चाटन मंत्र एक रुद्राक्ष जाप माला लेकर दस हजार बार जाप करना है इसके लिए सबसे अच्छे दिन इस प्रकार से है पूर्ण या अन्शिक, सूर्य या चंद्रग्रहन, होली, नवरात्री, मकर संक्रांती, दशहरा या पंचांग के अनुसार कोई भी शुभनक्षत्र या शुभति थी दुश्मन उच्छाटन मंत्र इस प्रकार से है अगनी पर शत्रू जले, जैसे जले नीर, भैरों की दुहाई हो, सत्य की खाओ खीर संतों की भगती, शिवकी शक्ती, फूंको शत्रू पर करे दंडित वीर जो नरनारी पाप करे, संत लिखे तकदीर संतों का ले नाम, जगत में खाए खीर जय जय संतों की इती सिद्ध मित्रों, मैं यह मंत्र वापस सुनाने जा रही हूं, कुरुपया ध्यान से सुनिये अग्नी पर शत्रू जले, जैसे जले नीर भैरों की दुहाई हो सत्य, की खाओ खीर संतों की भगती, शिवकी शक्ती फूंको शत्रू पर करे दंडित वीर जो नरनारी पाप करे, संत लिखे तकदीर संतों का ले नाम, जगत में खाए खीर जय जय संतों की, इती सिद्ध दुश्मन उच्चाटन प्रयोग इस प्रकार से करना है आपको आपके पूजा घर या किसी भी मंदिर में से थोड़ी सी विभूती प्राप्त करके उस विभूती को अपने दाइने हाथ में रख कर इस उच्चाटन मंत्र का एक बार जाप करना है फिर यह उच्चाटन मंत्र अभी मंत्रित विभूती दुश्मन को खाने के लिए देनी है अगर यह संभव न हो तो उस विभूती को दुश्मन के घर के आंगन में फेक देना है ऐसा करने से उस दुश्मन की सारी तांत्रिक गती विधिया बंध हो जाएगी और वह आपको डरने लगेगा और आपसे दूर भाग जाएगा परन्तु मित्रो यह मंत्र प्रयोग किसी भी बेकसूर या निश्पाप व्यक्ती पर काम नहीं करेगा यह सिर्फ उस अधर्मी दुश्मन पर काम करेगा जो आपके उपर जादू टोने का इस्तमाल कर रहा है मित्रो अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया है तो कुरुपया सस्क्राइब करना मत भुलिए प्रभू सबका कल्यान करेंगे